नमस्कार दोस्तों अबी एक पल था यह सही है मस्क ने आईरन मैन 2 में एक अनुखी केमियो भूमिका निभाई मस्क और आईरन मैन फ्रंचाइज के बीच का संबन्द आपकी सोंसे कहीं अधिक गहरा है टोनी स्टार का सांदार किरदार निभाने बाले रावाट डाउनी जूनियर ने बास्तम में 2008 की फिल्म आईरन मैन के किरदार में ढलने के लिए मस्क की और रुख किया था मस्क की प्रोद्योगी की के प्रति लगाओ और जो संबब है उसकी सीमा को आगे बढ़ाने के उनके इच्छाने उन्हें मार्वल के एरपती हतियार डीलर के लिए बास्तविक दुनिया का करीबी एनलोग बना दिया यह रिस्ता आरिन में टू के काम तक बढ़ा जहां मस्क ने अपनी कैमियो भूमिकानी भाई लेकिन यह कैसे हुआ खैर यह पता चला कि डाउनी जूनियर और मस्क दोस्त बन गए और इस दोस्ती के कारण जीत की स्थिती पैदा हुई मस्क को न केवल यह कहने को मिला कि वहां आरिन में टू में है बलकि प्रोड़क्शन कंपनी को भी बड़ा फायदा हुआ इस्तान के लागत किसी फिल्म के बजट को इतना अधिक खा सकती है जितनी कोई अन्य चीज नहीं एक सब्ताहा के लिए स्पेस एक्स सुविधा को किराय पर लेने की लागत की कलपना करे यह ख़गोली होगा लेकिन Iron Man 2 की प्रोड़क्शन कंपनी ने इसका समाधान ढूंड लिया उन्होंने बस पूँच लिया, मस्क ने उन्हें स्पेस एक्स में मुफ्त में फिल्म देखने दी हर जगह प्रोड़क्शन, डिजाइनर, केबल, स्पेस एक्स, भैक्टरी जैसा रेडिमेट और विशिष्ट इस्थान पाने का सपना देख सकते हैं Iron Man 2 के अलावा एलोन मस्क ने भी भिन फिल्मों और टेली विजन सों में कई कैमियो भूमिका निभाई है तकनीकी इनोवेशन और करिश्माय वेक्तित्यों के उनकी अनूठे मिस्टरण ने उन्हें इन दिखावे के लिए एक लोग प्रिवक्ति बना दिया सिनेमा के चित में मस्क मचेटे किस और ट्रांसेडेंस जैसी फिल्मों में खुद को कैमियो भूमिका में निभादते हुए दिखाई दिए हैं उन्होंने कॉमेडी फिल्म भाई हिम में एक संचिप्त हुमिका निभाई थी और साइंस फिक्षन एक्षन फिल्म मैक इन ब्लेक इंटरनेशनल मस्क की टेली विजन परस्तुतियां भी उतनी ही दिल्चाश्प हैं उन्होंने दा सिंपसंस साउथ पार्क और दा बिग वैंग थियोरी जैसे लोग प्रिशों में अतिती भूमिका निभाई है दा सिंपसंस में उन्होंने दा मस्क फेल टू अर्थ नामक एक एक एपिसोड में अभिने किया और दा बिग वैंग थियोरी में वहा दा प्लेटोनिक पर्मुटेशन नामक एक एक एपिसोड में दिखाई दिये यहां तक उन्होंने Rick and Morty के एक एपिसोड One Crew Over the Crew Crew को Morty में एलोन टस्क नाम के एक पात्र को आबाज दी मस्की उपस्तिती बरत्चितर सहली तक भी फैली हुई है उन्होंने कई बरत्चितरों में अभिने किया जिसमें Revenge of the Electrica, Racing Extinction और Low and Behold Railway Ridge of the Connected World सामिल है इसलिए यह अब आपके पास है Iron Man 2 में एलोन मस्के कैमियों और उनके अन्ह प्रस्तितियों के पीछे की कहानी उतनी ही दिल्चस्प है जितनी कि भाखुद यह हमारे प्रिये कालपनिक बात्रों पर वास्तिविक दुनिया के नब प्रवर्तों के प्रभाव का एक प्रमाड है तो अगली बार जब आप Iron Man 2 या उनलिखित कोई अन्य फिल्म और शो देखें तो उस विशेश दर्से पर नज़र रखें और याद रखें कभी कभी जीवन कला की नकल करता है इस मज़ेदार यात्रा में हमारे साथ सामिल होने के लिए धन्यबाद अधिक रोवांचक सामगरी के लिए लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें वीडियो देखने के लिए धन्यबाद मिलते हैं अगले वीडियो में